क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फ़र्स्ट देखिए, इक्कीसवां सवाल क्या कहता है भाई? ये कहता है which of the following is directly associated with ADHD यानी attention deficit hyper activity disorder से कौन सा सीधे तरीके से संबंधित है? पहला ऑप्शन है, निम्नलिखित में से क्या ध्यानाभाव एवं अति सक्रियता विकार से संबंधित है? अब हिंदी में इसके इतने ट्रांसलेशन हो जाएँगे, हर साल एक नया ट्रांसलेशन आपको देखने को मिल जाएगा, लेकिन आपको इंग्लिश में ये क्या है, एक डिसेबिलिटी है, एक समस्या है, क्या एडीएचडी एडीएचडी बोले तो अटेंशन डेफिसिट यानी बच्चे की अटेंशन में, अवधान में कमी है और बहुत ज़्यादा हाइपर एक्टिव है वो। एक्टिव नहीं है, एक होता है एक्टिव मतलब सक्रिय है बच्चा, हाइपर एक्टिव है, वो एक मिनट टिक के बैठ नहीं पाता, उछलता कूदता रहेगा क्लास में, है ना, तो अटेंशन उसकी ज़्यादा देर टिकती नहीं है। तो ऐसे बच्चे, ये जो एडीएचडी है डायरेक्टली किससे संबंधित है, नाम से ही पता लग रहा है अटेंशन में डेफिसिट है और हाइपर एक्टिविटी है। हाई अटेंशन स्पेन, भैया अटेंशन में तो डेफिसिट है, आप कह रहे हो हाई है अटेंशन स्पेन, तो ये तो ऑपोजिट बात हो गई, ये आपको पागल बनाने के लिए यानी डिस्ट्रैक्ट करने के लिए ऑप्शन लगाया गया है। परसिस्टेंट इंपल्सिविटी, बिल्कुल सही बात है, बच्चा क्या है इंपल्सिव होता है, इसलिए टिक के बैठ नहीं पाता, हर मिनट उसके अंदर कुछ ना कुछ उछलता रहता है जो उसको टिक के नहीं बैठने देता। लो एक्टिविटी लेवल्स, ऐसा नहीं है एक्टिविटी हाई लेवल के, इवन हाइपर एक्टिव है वो। Extended patience to listen, patience की तो बहुत कमी है, ऐसे बच्चों को बहुत ही छोटे छोटे टास्क देने पड़ते हैं जो समय में ब्रेक करके आप देंगे। तीस मिनट का काम इनको एक साथ नहीं, इनको पाँच मिनट में भी हो सकता है तोड़ के देना पड़े कोई काम, पांच पांच मिनट के उसमें, मतलब आप छोटे टाइम स्लॉट्स में तोड़ सकते हैं ऐसे बच्चे के लिए, क्योंकि इनकी अटेंशन ज्यादा देर तक टिक करके नहीं रह पाती। तो उच्च अवधान अवधि होती है, ये बात एकदम गलत है। पूछा क्या था हमसे ये भूल गए हम, लेकिन डायरेक्टली एसोसिएटेड है, तो डायरेक्टली एसोसिएटेड है low activity level, persistent impulsivity, persistent impulsivity ही डायरेक्टली रिलेटेड है, बाकी तो ऑपोजिट बात कर रहे हैं। तो परसिस्टेंट इंपल्सिविटी है यहाँ पे दृढ़ आवेगशीलता, यानी बहुत ज्यादा इंपल्सिव है, हाइपर एक्टिव है, इंपल्स को कंट्रोल नहीं कर पाते, जो मन में आ रहा है कर रहे हैं। तो B option is the right answer. आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेकेंड पे, क्या कहता है ये देखेंगे एक बार, फटाफट से समझते हैं। Question number twenty second, inclusion as a philosophy and practice is situated in the context of diversity, यानी जो इंक्लूजन है, जो समावेशन का ये जो संप्रत्यय है, इसके इसके पीछे की जो फिलोसफी है, जो थॉट है, वो क्या है, विभिन्नता के संदर्भ में बात है कि बच्चों में विभिन्नता होती है। तो ये किस चीज को इंक्लूड करता है, कैसी विभिन्नता को इंक्लूड करता है। लिंग्विस्टिक डाइवर्सिटी यानी भाषा के आधार पर विभिन्नता हो सकती है। चार बच्चे, कोई पंजाबी बोलेगा, कोई गुजराती बोलेगा, कोई मराठी बोलेगा, कोई और भाषा बोल सकता है। लाइक शेयर करना आप भूल जाते हैं, है ना, तो बिल्कुल सही बात है। जेंडर डाइवर्सिटी, भाई अलग अलग जेंडर को एक क्लास में केटर किया जा सकता है। सोशियो यानी जेंडर का डिफरेंस हो सकता है बच्चों में। सोशियो कल्चरल डाइवर्सिटी, अलग अलग समाज संस्कृति से भी बच्चे आ सकते हैं। एबिलिटी एंड डिसेबिलिटी, ये भी संभावना है।
है ना। किसी चीज में कोई बहुत अच्छा होगा, दूसरे किसी को किसी चीज में समस्या हो सकती है। तो डाइवर्सिटी हर एक आधार पे इंक्लूडेड होती है इंक्लूसिव क्लासरूम में। फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ चारों सही है यहाँ पे, ठीक है ना। फर्स्ट सेकंड थर्ड का आई थिंक कोई ऑप्शन भी नहीं था, तो अगर हम एबिलिटी और डिसेबिलिटी को हल्का सा कम बेहतर भी माने तब भी हमारे पास ऑप्शन नहीं है, तो कई बार ऑप्शन के अनुसार भी जाना पड़ता है। हालाँकि ये योग्यता और, अ, विकलांगता इस तरह से लिखना बहुत ही पॉजिटिव बात नहीं है, बट ये जिस कॉन्टेक्स्ट में कह रहे हैं इन चारों ऑप्शंस को देखते हुए फिर हम समझ जाएँगे कि भैया ये कह रहे हैं कि अगर कोई किसी क्षेत्र में एबल है तब भी उसको इंक्लूड करना है, किसी क्षेत्र में कम एबल है उसको भी इंक्लूड करना है, इसी को इंक्लूजन कह रहे हैं। बात तो सही है, कोई दिक्कत परेशानी हो तो आप बता दीजिए। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड पे। क्या है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड है, students with, students struggling with dash often face difficulties in mathematical concepts and computation. मतलब वो बच्चे जो किसी एक, अ, अ, समस्या से संघर्ष कर रहे हैं, वो कौन सी समस्या आपको पहचानना है। डैश के साथ संघर्ष करने वाले छात्रों को अक्सर गणितीय अवधारणाओं और गणना में कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। अभी बताया था कैलकुलेशन से संबंधित, गणित से संबंधित, मैथमेटिक्स से संबंधित कौन सा एक डिसऑर्डर या डिसेबिलिटी है, वो है लर्निंग डिसेबिलिटी आपकी डिसकैलकुलिया। क्या है डिसकैलकुलिया? गुणज वैफल्य या वैकल्य। डिसग्राफिया ग्राफ से याद रखिए, ग्राफ किससे बनाते थे? हाथ से, तो राइटिंग से संबंधित है, है ना। ये इंपॉर्टेंट है तीन चार ज्यादा, राइटिंग से वैसे भी बहुत सारे हैं लेकिन ये ज्यादा इंपॉर्टेंट। डिसलेक्सिया रीडिंग से संबंधित है, कई बार रीडिंग राइटिंग दोनों एक साथ आ जाते हैं, तो रीडिंग तो मेजर है इसमें। ऑटिस्टिक बच्चा जो है वो रेपिटेटिव बिहेवियर करेगा, है ना, ज्यादा उसकी सराउंडिंग में अगर चेंज होगा तो चेंज को वो रिलक्टेंस होती है चेंज के प्रति, तो डिसकैलकुलिया होगा यहाँ पे जो सही उत्तर है कि कैलकुलेशन या कंप्यूटेशनल स्किल्स में प्रॉब्लम होगी बच्चे को। 24 देखिएगा एक बार क्या कहता है, an assistive technology to aid vision, यानी देखने में सहायता करने के लिए। एड का मतलब क्या है? टीचिंग एड, मतलब टीचिंग में, शिक्षण में, शिक्षण सहायक सामग्री को टीचिंग एड कह रहे हैं। तो यहाँ पे बात किसकी हो रही है? जो विजुअली देखने में सहायक सामग्री होगी, कौन सी हो सकती है देखने वाले बच्चे के लिए? असिस्टिव टेक्नोलॉजी क्या हो सकती है, बताइएगा एक बार। आ, दृष्टि की सहायता के लिए एक सहायक तकनीक है, बताइए, मतलब बच्चे को देखने में हेल्प होगी विजुअली चैलेंज बच्चे को, कौन सी एक तकनीक है? लार्ज प्रिंट वर्कशीट्स, हाँ भाई अगर मुझे कम दिखाई देता है तो मेरे लिए बड़े अक्षरों में लिखा जाना चाहिए, बात तो सही है, बजाय कि मैं इतना छोटा लिखूं बोर्ड पे, टीचर को इतना बड़ा लिखना चाहिए, मतलब थोड़ा सा लार्ज प्रिंट में अगर प्रिंटेड मटेरियल होगा तो सही है, हेल्प हो जाएगी। वॉइस एक्टिवेटेड कंप्यूटर, ये बात भी सही है। कैलकुलेटर्स, ये बात तो उतनी सही नहीं होगी। मैग्नीफाइंग ग्लास, कुछ हद तक कई लोग इसको मान लेते हैं, बट ये कोई बहुत लंबा अच्छा खासा तरीका नहीं है, आप मैग्नीफाइंग ग्लास लगा के हर वर्ड थोड़ी पढ़ते हैं, है ना। तो इसमें दोनों ऑप्शन सही हैं और आई थिंक इसमें जो है इन्होंने एक फ्री का नंबर दिया हुआ है। आज के सेट में दो तीन क्वेश्चन ऐसे हैं जिसमें सीटेट ने खुद दो ऑप्शन सही दे दिए हैं या दो ऑप्शन गलत दे दिए हैं, तो उस चक्कर में इनको फ्री का नंबर फिर बाद में देना पड़ा। तो हम कहेंगे कि सबसे बेहतर ऑप्शन अगर यहाँ पे चूज करना हो तो हम कहेंगे वॉइस एक्टिवेटेड कंप्यूटर, कि जो अच्छी असिस्टिव टेक्नोलॉजी की अगर हम बात कर रहे हैं तो टेक्नोलॉजी के फॉर्म में वाक चलित कंप्यूटर, क्योंकि वर्कशीट जो है वो लार्ज प्रिंट वाली वो नॉर्मल चीज है, मतलब वो नॉर्मल टीएलएम है, teaching learning material. Assistive technology की अगर बात कर रहे हैं तो वॉइस एक्टिवेटेड कंप्यूटर होगा, यानी बच्चा अगर देख करके उसको नहीं चला पा रहा है तो वो बोल करके चला पाए, वॉइस से एक्टिवेट हो जाए, कमांड से चल जाए, जैसा आजकल आपके फोन्स में होता है। तो इसमें तो बी ऑप्शन है क्लियरली, चाहे सीटेट कुछ भी कहे। क्वेश्चन नंबर 25 देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 25 है typical identifying characteristics of creative children, यानी अगर आपको रचनात्मक बच्चों को पहचानना है तो उसकी मुख्य विशेषताएं कौन सी होंगी। पहला ऑप्शन है फ्लेक्सिबिलिटी होगी। भाई रचनात्मकता की चार विशेषताएं होती हैं, चार एलिमेंट्स होते हैं जो बताए हैं किसने, जॉय पॉल गिलफर्ड ने। अगर हम बात करें फ्लेक्सिबिलिटी होती है, फ्लुएंसी होती है, ओरिजिनलिटी होती है, इलेबोरेशन होता है। फ्लेक्सिबिलिटी क्या है, एक आइडिया काम नहीं करेगा दूसरा आइडिया। फ्लुएंसी क्या है, इतने नंबर ऑफ आइडियाज हैं, बहुत सारे आइडियाज आते हैं, एक ही आइडिया नहीं है, उसमें से कुछ ट्राई करते रहेंगे। ओरिजिनलिटी है, मौलिक विचार होगा, किसी का कॉपी पेस्ट नहीं कर दिया कि अच्छा लेट्स लर्न पे ये हुआ है चलो हम भी यही डालते हैं, है ना, यही कर लेते हैं जैसे यहाँ होता है, ऐसा हो सकता है। इलेबोरेशन है मतलब उस चीज को आप इन डेप्थ जा पा रहे हैं। तो फ्लेक्सिबिलिटी, फ्लुएंसी, ओरिजिनलिटी ये तो बिल्कुल सही लक्षण है। High intellectual, social and emotional maturity, जरूरी नहीं है कि बिल्कुल गिफ्टेड बच्चा ही क्रिएटिव होगा, एवरेज बच्चा भी क्रिएटिव हो सकता है। Preference for simple task and low risk taking, नहीं, रिस्क टेकिंग ज्यादा चाहिए होती है जब भी आप कुछ नया करने की कोशिश कर रहे होते हैं। कन्वर्जेंट नहीं, डाइवर्जेंट और फ्लेक्सिबल थिंकिंग चाहिए, रिजिड नहीं। तो ए ऑप्शन है विचारों का लचीलापन, प्रवाह और मौलिकता, ये चार कैरेक्टरिस्टिक्स में से तीन ही ऊपर दिए हुए हैं फर्स्ट लाइन में। क्वेश्चन नंबर 26 देखिए और जवाब दीजिए। ये कहता है multiple ways of dash are, are of importance for successful implementation of universal design for learning, UDL. ये मैंने आपका चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन में भी एक बार ये टॉपिक आया था, बहुत पहले ये क्वेश्चन आया करता था ऑफलाइन में, और इस बार से इन्होंने ऑनलाइन में भी पूछना शुरू कर दिया है। समझते हैं कहानी है क्या। अगर हम बात करें सीखने के सार्वभौमिक डिजाइन के सफल क्रियान्वयन के लिए डैश के कई तरीके महत्वपूर्ण हैं। यूनिवर्सल डिजाइन फॉर लर्निंग होता है हर तरह का बच्चा सीख पाए। एक क्लास में यूनिवर्सल डिजाइन है लर्निंग का, यूनिवर्सल मतलब सार्वभौमिक, सबके लिए अलग-अलग कुछ-कुछ है जिससे बच्चा इजीली सीख पाए। अगर हम बात करते हैं रिप्रेजेंटेशन, यानी multiple ways of representation are of importance, बिल्कुल सही बात है। यूनिवर्सल डिजाइन में जब मल्टीपल तरह के बच्चे हैं तो मल्टीपल तरह का रिप्रेजेंटेशन हो सकता है, किसी बात को दर्शाने के मल्टीपल तरीके हो सकते हैं, चार्ट भी हो सकता है, कुछ और भी हो सकता है, मल्टीपल एक्शन के तरीके हो सकते हैं, बिल्कुल सही बात है। एंगेजमेंट के तरीके हो सकते हैं बच्चे को, बिल्कुल सही बात है। अब इसमें फ्री का नंबर सीटेट ने 100% दिया है, 9 लिखा हुआ मिलेगा अगर आप आंसर की चेक करेंगे। लेबलिंग नहीं हो सकता, लेबल नहीं कर सकते आप बच्चे को। तो इसमें कहानी क्या हो गई कि तीन ऑप्शन पॉजिटिव दे दिए, तो इनको ना ये पूछना जब था तो इसमें नॉट लगा देना था कहीं, सक्सेसफुल या क्रिएटिविटी के लिए भी कई बार ऐसा एक क्वेश्चन था, तो नॉट लगा देना था कि यूनिवर्सल डिजाइन के लिए कौन सा एक तरीका इंपॉर्टेंट नहीं होगा, तो लेबलिंग हो जाता है यहाँ आंसर। बाकी के तीनों ठीक है, तो इसलिए इसमें क्या हुआ है, फ्री नंबर मिला है, इसमें तीनों आंसर सही है, चाहे आपने रिप्रेजेंटेशन लगाया हो, एंगेजमेंट लगाया हो, एक्शन लगाया हो। क्योंकि यूनिवर्सल डिजाइन, सार्वभौमिक डिजाइन में मल्टीपल वेज ऑफ एक्शन, बच्चे अलग-अलग तरीके से एक्टिव हो, एंगेज्ड हो, रिप्रेजेंटेशन चीज को प्रेजेंट करने का तरीका, डिफरेंट डिफरेंट टीचिंग मेथड्स, इन सबको इंक्लूड कर सकते हैं। लेकिन लेबलिंग, बच्चे पे ठप्पा लगाना, तुम फर्स्ट आते हो, तुम इस जाति से हो, तुम ये भाषा बोलते हो, तुम अच्छे नहीं दिखते, ये सब लेबलिंग है, ठप्पा लगा रहे हैं आप बच्चे पे। तो एक चीज नेगेटिव है, उसके अलावा तीनों पॉजिटिव है, तो ये तो क्वेश्चन ही इन्होंने गलत बनाया है, इसमें नॉट लगाना था और लेबलिंग बन जाता आंसर सही। फिर question number 27, providing opportunities to all students for achieving their potential, यानी हर बच्चे के अंदर जो छिपा हुआ पोटेंशियल है उस योग्यता को निखार करके लाने के लिए, irrespective of variation in their abilities, यानी अलग-अलग क्षमताएं हो सकती हैं लेकिन हर बच्चे में कुछ तो संभावना होगी ना। Every child has a potential, हमने चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन में भी बात की थी। अब आप समझ पा रहे होंगे कि क्यों हम सीक्वेंस में चल रहे हैं सिलेबस के अकॉर्डिंग, क्योंकि एक टॉपिक दूसरे टॉपिक से जुड़ा हुआ है। ठीक, is a key objective of dash classroom, किस तरह के क्लासरूम में हम ये मानते हैं कि हर एक बच्चे में क्या है, पोटेंशियल होता है। तो चाइल्ड सेंटर्ड अप्रोच ये मानती है, और चाइल्ड सेंटर्ड अप्रोच को फॉलो करके हम Inclusive Education भी लगा रहे हैं कि हर बच्चे का ध्यान रखा जा सके। सिस्टम के लिए बच्चा नहीं है, बच्चे के लिए सिस्टम है, यानी change the system for for the child, not change the child for the system. Opposite नहीं है इसका कि बच्चे के लिए सिस्टम बनाया गया, सिस्टम के लिए बच्चा नहीं बनाया गया कि चलो चलो सिस्टम बनाया, चलो बच्चे बनाते हैं, ये नहीं होता है, ठीक है ना, इसको अदरवाइज ना लेके जाएँ। स्पेशल एजुकेशन नहीं, Inclusive Education है ये कि भैया हर एक बच्चे में डाइवर्सिटी हो सकती है, एबिलिटीज में अंतर हो सकता है, किसी का किसी चीज में इंटरेस्ट हो, किसी चीज का, किसी बच्चे का किसी चीज में इंटरेस्ट हो, लेकिन Inclusive Education ये मानती है कि हर बच्चे में कुछ ना कुछ क्षमता तो है, कुछ ना कुछ पोटेंशियल तो है। इंटीग्रेटेड में हम एडमिशन तो ले लेते थे लेकिन हर बच्चे की नीड्स केटर नहीं कर पाते थे, जबकि इंक्लूसिव में हम सिस्टम में चेंज भी लाते हैं। इंटीग्रेटेड में सिस्टम में चेंज नहीं आ पा रहा था उस लेवल पे। नॉन प्रोग्रेसिव नहीं, यहाँ प्रोग्रेसिव लिखा होता तो सही हो जाता, फिर इंक्लूसिव नहीं देते, एक ही तो ऑप्शन देना था सही, ठीक है ना। Question number 28, question number 28 देखिएगा क्या कहता है भाई, to cater to children from disadvantaged background, वंचित समूह वर्ग के बच्चे, अलाभान्वित, जो लाभ नहीं मिला उनको, बेसिक सुविधाएँ भी नहीं मिली, ठीक है ना शिवांगी त्रिपाठी, तो give them a lot of all written work. Written work बच्चा एक्टिव होता है रिटन वर्क से, रट्टाफिकेशन हो गया, बार बार रेपिटेशन हो गया। Find out more about their context and involve them in class discussion, यानी वो बच्चे जो वंचित समूह से हैं, वंचित पृष्ठभूमि से हैं, उनके संदर्भ के बारे में उनको जानना और उनको इंक्लूड करना, उनकी रियल लाइफ से जुड़ गए आप यहाँ। Make them sit separately, separately नहीं बिठाना होता, कुछ बच्चों को अलग थलग बिठा दिया आपने, इग्नोर तो करके कोई सॉल्यूशन निकलना नहीं है, तो बी ऑप्शन ही एकमात्र सही उत्तर यहाँ हो जाता है। अब which of the following learning disability, बस एक चीज को ध्यान में रखना है, हर बच्चे को इंक्लूड करना है, दैट्स इट।
Which of the following learning disability impacts an individual's ability of balance, manual dexterity and hand-eye coordination? यानी निम्नलिखित में से कौन सी अधिगम अशक्तता, लर्निंग डिसेबिलिटी, ये वर्ड किसने दिया था? सैमुअल किर्क ने 1960s में, है ना। एलडी लर्निंग डिसेबिलिटी यानी लर्निंग में कोई डिसेबिलिटी, अब वो डिसलेक्सिया हो, डिस्कैलकुलिया हो, डिसलेक्सिया हो, व्हाटएवर, लर्निंग डिसेबिलिटी जो वर्ड है एलडी, सैमुअल किर्क नाम के व्यक्ति ने, सैमुअल किर्क, हिंदी में भी किर्क ही कहेंगे नाम, 1960s में दिया था, ठीक है जी। तो यहाँ पे बात हो रही है impacts and individuals ability of balance, यानी बच्चा बैलेंस नहीं कर पाता खुद को, या एक इंडिविजुअल, मैनुअल डेक्सटेरिटी यानी कि शारीरिक निपुणता, मतलब कुछ ऐसे काम हो सकते हैं, लिखना, बटन लगाना, कोई एक्टिविटी में उसको भाग लेने में समस्या हो रही हो। Manual dexterity and hand eye coordination यानी हाथ और आंख के बीच में सामंजस्य। हाथ और आंख के बीच में सामंजस्य कब होता है? पेन पकड़ने में नहीं हो पा रहा, कोऑर्डिनेशन नहीं बन पा रहा, टाई बांधने में, बटन लगाने में, शू लेसेस बांधने में, जूते के फीते लगाने में, इन सब में एक हैंड आई कोऑर्डिनेशन चाहिए होता है ना। तो ये डिस्प्रेक्सिया का उदाहरण है जिसमें मोटर एक्टिविटीज, मोटर एक्टिविटीज समझते हैं गत्यात्मक, चलना फिरना, दौड़ना भागना, या ग्रॉस और फाइन मोटर स्किल्स आपको पता ही है इसमें। तो गति समन्वय वैकल्य है, डिसलेक्सिया, डिस्कैलकुलिया, डिस्फेजिया नहीं होगा। डिस्फेजिया होता है भाषा को समझने से संबंधित समस्या। डिसलेक्सिया आपको पता है किससे संबंधित होता है? डिसलेक्सिया संबंधित होता है पढ़ने से, डिस्कैलकुलिया होता है गणना करने से, यानी कि कैलकुलेशन से। तो यहाँ पे dyspraxia is the right answer कि motor hand, hand eye coordination ठीक नहीं होता डिसलेक्सिया, उसमें डिस्प्रैक्सिया में। क्वेश्चन नंबर थर्टी देखिए, which of which identifying characteristics are students with autism are likely to have. वो बच्चा जो ऑटिस्टिक है या स्वालीनता है, जिसको ऑटिज्म पे बहुत क्वेश्चन आ रहे हैं इस बार, तो उसकी क्या विशेषता होगी, कैसे पहचानेंगे? भाई एक टीचर को पता तो होना चाहिए क्लास में अलग-अलग बच्चा है, एक बच्चा है जिसको देखने में समस्या है तो आप देखते हैं कि यार वो बार-बार खड़े होकर के देखता है, या आंखों को बहुत पलकें झपकाता है अपनी, या उसको कठिनाई हो रही है देखने में, गलत लिखता है नोटबुक में, तो आप पहचान जाएंगे कि बच्चे को कोई दृष्टिबाधित या विजुअल इंपेयरमेंट हो सकता है, हो सकता है आईसाइट ही वीक हो रही हो, तो आप उसको टेस्ट करने को, करवाने को कह देंगे, है ना। पूजा ईरानी, तो ये डिफरेंट तरीके हो सकते हैं। क्या टीचर को ये लक्षण ही नहीं पता होंगे तो वो कैसे पहचानेगा? भाई डॉक्टर को यही नहीं पता कि क्या लक्षण है, और लक्षण बता करके भी डॉक्टर पहचान नहीं पाता, तो या तो टेस्ट कराएगा फिर, लेकिन लक्षण से भी तो पता लगेगा, टेस्ट करने जाने के लिए भी तो पहले लक्षण पता होने चाहिए। तो एक टीचर को लक्षण पता होने चाहिए, इसलिए आप ये पढ़ते हैं कि ऑटिज्म क्या है, एडीएचडी क्या है, या फिर गिफ्टेड बच्चा है तो कैसे पहचानना है, क्योंकि वो जल्दी कर लेगा चीजें, जल्दी से समझ लेगा, है ना, कोई और समस्या है तो कैसे पहचानना है। तो ऑटिस्टिक बच्चों को कम्युनिकेशन में डिफिकल्टी होती है, 100% सही बात है। High urge to interact with all, ये तो ऑपोजिट हो गया, ये ज्यादा घुलना मिलना पसंद नहीं करेगा, ज्यादा सोशल नहीं होगा। वेरी लो आईक्यू, ये बात एकदम गलत है कि ऑटिस्टिक बच्चे का आईक्यू कम होगा, ऐसा नहीं है कि ये बच्चे सीख नहीं सकते या इनका आईक्यू कम होता है, इंटेलिजेंट होते हैं। एडवांस्ड सोशल स्किल्स, ये तो और पुअर सोशल स्किल्स होंगी क्योंकि ज्यादा घुलना मिलना इनको पसंद ही नहीं है। तो कम्युनिकेशन डिफिकल्टीज यानी संप्रेषण में कठिनाई, सिंपल बात है।
भाई जिसका कम्युनिकेशन में वैसे भी समस्या है वो बहुत ज्यादा आपको सोशल नजर नहीं आएगा व्यक्ति, ये एक सामान्य सी बात है। तो कम्युनिकेशन डिफिकल्टीज या रेपिटेटिव बिहेवियर या स्टीरियोटिपिकल बिहेवियर, ये सब ऑटिज्म से जुड़े हुए हैं। Which of the following, question number 31 है, which of the following is not an identifying characteristic of students with creativity, यानी रचनात्मक बच्चे का लक्षण नहीं है, नॉट पूछा है, ध्यान से जवाब देना है। निम्नलिखित में से कौन सी सृजनात्मक विद्यार्थी की पहचान या विशेषता नहीं है? स्ट्रॉन्ग सेंस ऑफ क्यूरियोसिटी, जिज्ञासा ज्यादा होती है, ये तो विशेषता है, हमसे पूछा है क्या नहीं है। कन्वर्जेंट थिंकिंग, ये बात एकदम सही है क्योंकि Joy Paul Guilford, JP Guilford जिनको हम कहते हैं, वो कहते हैं भाई डाइवर्जेंट थिंकिंग, दिशाओं में सोचने से कुछ नया दिमाग में आएगा ना, जो दिशाओं में सोचता ही नहीं है उसको क्या नया विचार आएगा, तो ये होता है क्रिएटिविटी से जुड़ा हुआ, है ना। कन्वर्जेंट थिंकिंग और क्रिएटिविटी साथ साथ नहीं चल सकते, सीसी नहीं हो सकता, डीसी होगा। डीसी बोले तो डाइवर्जेंट और क्रिएटिविटी, कन्वर्जेंट और क्रिएटिविटी साथ नहीं चलते, ठीक है ना, इतनी बात क्लियर है। तो यहाँ पे कन्वर्जेंट थिंकिंग जो है बिल्कुल भी एक कैरेक्टरिस्टिक नहीं है क्रिएटिविटी का, फिर भी हमें देखने पड़ेंगे बाकी options. Higher order problem solving हो सकती है क्रिएटिव बच्चे में, क्योंकि कुछ ना कुछ प्रॉब्लम या कुछ नया करने की कोशिश कर रहा होगा। नोवल इनोवेटिव आइडियाज, यानी नवाचारी विचार होंगे जो कुछ डिफरेंट होंगे। बात सही है या नहीं है? बिल्कुल सही है। वो मैंने घड़े वाला एग्जाम्पल आपको दिया था कि जो आजकल के घड़े आ रहे हैं ठंडे पानी करने वाले, मिट्टी का घड़ा जो होता है उसमें वो एक टैब लगा करके देते हैं। ये क्या किसी ने तो क्रिएटिविटी लगाई होगी, कोई तो प्रॉब्लम सॉल्व की होगी, कुछ तो इनोवेटिव आइडिया सोचा होगा, चाहे छोटा ही सही, ठीक है ना। थैंक यू प्रतिभा। चलिए तो आंसर क्या होगा? अभिसारी सोच जो है वो बिल्कुल भी सही उत्तर नहीं हो सकता। क्वेश्चन नंबर 32 देखिए एक बार, क्वेश्चन नंबर 32 बड़ा क्वेश्चन नंबर, ध्यान से पढ़ेंगे। असर्शन यानी कथन, इसमें बहुत आप लोग ये पेट पे बाण मारने वाला क्वेश्चन है। कथन और तर्क। Students with attention deficit hyperactivity disorder benefit from a well-designed approach that reduces visual and auditory distractions. यानी वो बच्चे जिनको एडीएचडी है उनको हेल्प मिल सकती है एक वेल डिजाइंड अप्रोच से जो विजुअल एंड ऑडिटरी डिस्ट्रैक्शंस को कम करता हो, यानी सुनने में भी ज्यादा डिस्ट्रैक्शन ना हो ऐसा एनवायरनमेंट, और देखने में भी डिस्ट्रैक्शन ना हो, सिंपल हो सकती हैं चीजें, बात सही है। Students with ADHD have a low concentration span and get distracted easily. ये बात भी सही है कि एडीएचडी वाले बच्चों का अटेंशन स्पैन कम होता है, तो इसलिए डिस्ट्रैक्शन कम से कम होनी चाहिए उनके अराउंड। दोनों ही बातें सही है, आसान सा सवाल है। A and R are true and R is the correct explanation of A. आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 33 देखेंगे क्या कहता है। 33वां सवाल ये कहता है inclusion of students with visual impairment, वो बच्चा जो दृष्टिबाधित है उसको समावेशित करने के लिए क्या तरीके सही होंगे। अंजलि पुंडीर नाम ले लिया आपका। Books with pictures and small print, वो बच्चा जिसको देखने में समस्या है उसको स्मॉल प्रिंट की बुक्स दोगे तो क्या पढ़ेगा वो, उसको समस्या होगी, है ना। Use of tactile and other materials which are embossed, यानी उभरे हुई सामग्री, उभरे हुए मटेरियल की जिसको वो टच और फील कर सके, चाहे वो ब्रेल लिपि हो, टैक्टाइल मटेरियल भी टच एंड फील मटेरियल होता है जिसको बच्चा टच और फील करके समझ सकता है। बिल्कुल सही बात है। Use of tactile and other materials which are embossed, उभरे हुए हों जो, भाई इस पे कुछ उभरा हुआ नहीं है, अगर यहाँ उभरा हुआ होगा तो जो बच्चा देख नहीं सकता वो भी टच करके पढ़ लेगा। ब्रेल लिपि में यही तो होता है, Restriction on usage of assistive technology, भाई असिस्टिव टेक्नोलॉजी का यूज करने दो। कोई ऐसा डिवाइस जब जो अभी हमने लास्ट क्वेश्चन किया था, लास्ट मतलब बीच में, कि कोई डिवाइस जो स्क्रीन पे क्या लिखा है उसको पढ़ के बता देगा तो बच्चा सुन तो लेगा कम से कम, क्योंकि देख नहीं सकता। तो असिस्टिव टेक्नोलॉजी तो हेल्पफुल होती है ऐसे बच्चे के लिए। Use of sign language by teacher and peers, sign language जिस बच्चे को दिखाई नहीं देता उसके सामने आप साइन लैंग्वेज का यूज करेंगे उसको कहाँ से समझ में आएगा। साइन लैंग्वेज जो बच्चे सुन नहीं सकते या बोल नहीं सकते उनके लिए इस्तेमाल होती है, डेफ एंड डम बच्चों के लिए। ठीक है जी, तो आंसर क्या हुआ, बी ऑप्शन, स्पर्शिक सामग्री या फिर उभरी हुई सामग्री जिसको टच करके स्पर्श करके पढ़ सके, टेक्टाइल मटेरियल जिसको हम कह देते हैं। क्वेश्चन नंबर 34 देखिएगा, identifying features of creativity. Again creativity पे सिंपल क्वेश्चंस हैं। कंफॉर्मिटी, कंफॉर्मिटी होती है कि आपने मान लिया सामने वाले ने जो कहा या जो आपके सामने जो चला आ रहा है आपने कंफॉर्मिटी दिखा दी, इससे क्रिएटिविटी या कुछ नया निकल के नहीं आता। इससे तो बस आप लीक लकीर के फकीर जिसको बोलते हैं, मतलब आप उसी चीज पे चलते रहेंगे जो पहले से चली आ रही है, कंफॉर्मिटी से कुछ नया नहीं निकलता, है ना, कि ये तो ऐसे ही होता है। अब जब ऐसे ही होता है आपने मान लिया तो आप कुछ नया नहीं कर पाएँगे फिर। ठीक, किसी ने सोचा होगा कि ऐसे क्यों होता है, ऐसे क्यों नहीं हो सकता, तो क्रिएटिविटी वहाँ से आती है। कन्वर्जेंट थिंकिंग, कन्वर्जेंट थिंकिंग और क्रिएटिविटी का कोई रिश्ता नहीं है, सीसी साथ नहीं चलता, डीसी चलता है, ये याद रखिएगा। डीसी बोले तो डाइवर्जेंट और क्रिएटिविटी एक साथ चलते हैं, डाइवर्जेंट थिंकिंग और क्रिएटिविटी। तो डाइवर्जेंट थिंकिंग कहाँ है, यहाँ पे, तो हम समझ गए कि यही होगा। हाइपोथेटिक और deductive reasoning higher mental abilities, scientific thinking, उन सब के लिए यूज होती है, ना कि क्रिएटिविटी के लिए। हेल्पफुल हो सकती है क्रिएटिविटी में, बट डायरेक्ट संबंध नहीं है, तो C option is the right answer. दिशाओं में सोचना, ओपन एंडेड थॉट रखना। क्वेश्चन नंबर 35 देखिए, ये क्या कहता है भाई, ये कहता है inclusive education in schools should, यानी समावेशी शिक्षा जो है स्कूल्स में उसको क्या, कैसे हम देखते हैं, बताओ एक बार। विद्यालयों में समावेशी शिक्षा aim at eliminating the discriminatory and exclusionary practices that are a result of an attitude towards an individual or a group. यानी कि Inclusive Education एलिमिनेट करने की कोशिश करती है ऐसा व्यवहार जो एक्सक्लूजन लाता हो, अलग थलग करता हो बच्चे में, भेदभाव करता हो, डिस्क्रिमिनेशन करता हो, बिल्कुल सही बात है। Identifying, classify, identify, classify and appropriately label group of children, label नहीं लगना, ठप्पा नहीं लगाना बच्चे पे। Make provisions for special education, नहीं, Inclusive Education में स्पेशल एजुकेशन होती है, ब्लाइंड स्कूल अलग हो गया ब्लाइंड बच्चों के लिए, डेफ एंड डम बच्चे के लिए अलग हो गया। इंक्लूसिव में हर तरह का बच्चा बैठा होता है, तो स्पेशल एजुकेशन नहीं, यहाँ पे Inclusive Education लेकर आनी है। सेग्रीगेट करना ही नहीं होता बच्चे को, तो एक ही ऑप्शन पॉजिटिव है कि हम क्या कर रहे हैं, एलिमिनेट कर रहे हैं प्रॉब्लम्स को या ऐसी प्रैक्टिसेस को जो बच्चे को अलग थलग कर रही हैं, तो ए ऑप्शन सही था। क्वेश्चन नंबर 36 देखेंगे, teachers can encourage children to think creatively. कैसे टीचर्स जो हैं वो बच्चे को रचनात्मक ढंग से सीखने के लिए प्रोत्साहित कर सकते हैं। देखिए ये सारे टॉपिक Inclusive Education में ही है, चाहे वो गिफ्टेडनेस हो, लर्निंग डिसेबिलिटी हो, चाहे वो ऑटिस्टिक बच्चा हो, डिसलेक्सिक बच्चा हो, है ना, ADHD, autism, dyslexia, dyspraxia, डिसमॉर्फिया बहुत सारे हैं, डिसलेक्सिया तो हम पढ़ ही चुके हैं, आपके यहाँ लिमिटेड ही आते हैं। तो ये सारे जो हैं, या गिफ्टेडनेस या क्रिएटिविटी, हर तरह का बच्चा इंक्लूसिव क्लासरूम में है, इसलिए हम ये सब इसी टॉपिक के अंदर पढ़ रहे हैं, है ना। हमें लगता है ये अलग से टॉपिक है लर्निंग डिसेबिलिटी, नहीं, ये Inclusive Education के अंदर ही आता है। बैचेस में भी हम ऐसे डिस्कस करते हैं। Asking them to think of different ways to solve a problem, बिल्कुल सही बात है। क्रिएटिविटी का मतलब है कुछ नए ढंग से किसी समस्या का समाधान लाना, जो चला आ रहा है कंफर्मिटी नहीं, कुछ डिफरेंट, कुछ आउट ऑफ द बॉक्स सोचना, है ना। आस्किंग देम टू मेमोराइज, रटना नहीं है यहाँ पे, कुछ डिफरेंट सोचना है। रिकॉल करने में तो क्या लगता है, आपने किसी का नंबर याद किया, उसको रिकॉल करके बता दिया, क्या नया किया। नया करने में नए तरीके सोचने होते हैं, किसी समस्या को समाधान के डिफरेंट वेज सोचने होते हैं। Asking them to focus on only one aspect नहीं, different aspects of a divergent thinking चाहिए। तो उन्हें किसी समस्या को हल करने के विभिन्न तरीके क्या हो सकते हैं, उस चीज के लिए अगर बढ़ावा देंगे तो क्रिएटिविटी निकल करके आएगी क्लासरूम में। क्वेश्चन नंबर 37 देख लीजिए एक बार, क्या कहता है ये, to cater to diversity in a classroom the teachers should focus on, यानी हमें पता है कि विभिन्नता है बच्चों की, कक्षा में विविधता को पोषित करने के लिए हम क्या करेंगे, सेग्रीगेट कर देंगे बच्चों को। शर्म नहीं आती ये जवाब देते हुए? ढूंढ लो यार कहीं पानी थोड़ा बहुत, चलो ठीक दे दिया। ए ऑप्शन दे रहे थे पहले सारे के सारे, डरा देते हो यार, मतलब क्वेश्चन आते ही पहले बस ए ही टच करना होता है। सेग्रीगेशन तो बिल्कुल उल्टा हो जाता है इसका, अलग कर देंगे, लेबल कर देना, दोनों नेगेटिव वर्ड हैं। नेगेटिव डिस्क्रिमिनेशन, ये तो खराब बात हो गई। Equity is the right word, यानी समता का हम ध्यान रखें। एक चीज होती है इक्वालिटी के दो लोगों को आप बिल्कुल बराबर ट्रीट कर रहे हैं हर तरीके से, लेकिन इक्विटी होती है जहां पे जैसी नीड है। इक्विटी बेस्ड ही है जितने भी रिजर्वेशन सिस्टम है, या फिर अगर हम बात कर रहे हैं अभी बिहार में क्या है कि महिलाओं को एक्स्ट्रा कुछ रिजर्वेशन है गवर्नमेंट जॉब्स में, उसका रीजन है कि आप इक्वालिटी की बात तब करोगे ना जब दोनों लोग सेम लेवल पे खड़े होंगे। एक को आपने पहले से ही दबा के रखा है तो उसको फिर ऊपर उठाने के लिए भी तो एक्स्ट्रा एफर्ट्स लगेंगे। तो इक्विटी बेस्ड है ये डाइवर्सिटी का प्रिंसिपल कि हम बच्चे के प्रति सेंसिटिव होकर के जहां जरूरत है अगर उसको एक्स्ट्रा हेल्प या एक्स्ट्रा फेवर की जरूरत है वो भी कर देंगे। तो इक्विटी क्या है, समता। तो डाइवर्सिटी को अगर हमें केटर करना है अलग-अलग बच्चों को, तो हमें हर किसी के कल्चर को, उनके बैकग्राउंड को समझना पड़ेगा, समता लानी पड़ेगी, एम्पैथी लानी पड़ेगी। क्वेश्चन नंबर 38 देखिएगा फटाफट से। क्वेश्चन नंबर 38 कहता है in a diverse class with students from disadvantaged backgrounds a teacher should, यानी ऐसी कक्षा जहां विभिन्नता, विभिन्न क्षमताओं वाले बच्चे या विभिन्न पृष्ठभूमि वाले बच्चे हैं, उनको इंक्लूड करने के लिए टीचर को क्या करना चाहिए। तो यहाँ पे आपको फटाफट से बताना है कि क्या करना चाहिए। ऐसे बच्चे जो डिसएडवांटेज्ड बैकग्राउंड से आते हैं, हाशिए से आते हैं, वंचित समूह वर्ग से आते हैं, उनको डिस्करेज कर देंगे, ने-, नेगेटिव है तो। Encourage only children from dominant group, यानी जो ग्रुप डोमिनेंट है क्लास में सबसे ज्यादा है उसी को नहीं। Encourage only children from disadvantage, सिर्फ डिसएडवांटेज बच्चे को ही अपने अनुभव शेयर करने के लिए कहेंगे, या फिर share her own experiences and encourage all children to share experiences. क्योंकि अगर आपने सिर्फ वंचित समूह वर्ग वाले बच्चे को इक्विटी दिखानी है बट ऐसा नहीं दिखानी कि वो पार्शियलिटी लग जाए, क्लासरूम में। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको उस बच्चे को इंक्लूड करना है जो डिसएडवांटेज समूह से भी आएगा, क्योंकि बाकी बच्चे तो अपने एक्सपीरियंस शेयर कर देंगे। हो सकता है ये बच्चा थोड़ा झिझके अपनी बात को कहने से, क्योंकि इसने समाज, इस, इसने समाज में बहुत ज्यादा रिस्पेक्ट या एक्सेप्टेंस नहीं मिली, इसको अलग थलग माना गया। तो आपको क्या करना है, आप अपने एक्सपीरियंस से शुरू कर सकते हैं ताकि सभी बच्चे खुल जाएँ और सभी बच्चे अपने अपने अनुभव शेयर करें। तो इसमें ऐसा नहीं हुआ कि आपने सिर्फ डिसएडवांटेज बच्चों को खड़ा करके लेबल कर दिया, हर तरह के बच्चों को आपने इंक्लूड कर लिया और सबके अनुभव आ गए। आगे बढ़ते हैं, आप एज अ टीचर अपने अनुभव से शुरू करके और बच्चों को इंक्लूड करेंगे, सब अपने अपने अनुभव बताएँगे तो एक सही माहौल क्रिएट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 39, वो बच्चा भी अपने आप को एक्सेप्टेड फील करेगा जिसको समाज ने बहुत ज्यादा एक्सेप्टेंस नहीं दी है। डिसएडवांटेज इसीलिए कह रहे हैं उसको क्योंकि एडवांटेज नहीं मिल पाया कोई। असर्शन और रीजनिंग, असर्शन क्या है, कथन है, it is important to provide appropriate materials such as manipulative calculators and maths apps to students struggling with dyscalculia. यानी उन बच्चों को जो मैथ्स में जिनको समस्या है, डिस्कैलकुलिया है, उनको हम ऐसे मटीरियल, अप्रोप्रिएट मटीरियल प्रोवाइड कर सकते हैं। वो उस तरह के कैलकुलेटर हो सकते हैं जो उनको हेल्प करें, ऐसे मैथ, मैथ्स के कुछ ऐप हो सकते हैं जिससे उनको आसानी से समझ में आ जाए। तो ये बात एकदम पॉजिटिव है, बच्चों को मदद हो जाएगी। Students having autism perform repetitive motor actions, ये बात भी सही है। लेकिन एक बात बताइए सर कि यहाँ पे बात तो हो रही थी कहीं और की, ले आए किसी और बात को, बात चल रही थी डिस्कैलकुलिया वाले बच्चे की, ऑटिज्म को बीच में डाल दिया रीजन के तौर पे। भाई जिस बारे में कथन था उसी के बारे में तो रीजन होना चाहिए था उस चीज का। अब कथन है कि डिस्कैलकुलिया वाले बच्चे के बारे में, उसका रीजन दे दिया ऑटिज्म वाला बच्चा, कोई सेंस बन रही है? कोई सेंस है इस बात की? नहीं है, ठीक है ना। तो हम ये कहेंगे A and R are true but R is not the correct explanation of A. यानी बातें दोनों अपनी जगह पे सही हैं कि रेपिटेटिव मोटर एक्शन करता है ऑटिज्म वाला बच्चा, है ना, या रेपिटेटिव बिहेवियर कर सकता है, और डिसलेक्सिक बच्चों को आप दे सकते हो, डिस्कैलकुलिक बच्चे को आप दे सकते हो maths app and all, calculator दे सकते हो, बट ये अपनी अपनी जगह पे सही है, दोनों एक दूसरे के लिए सही नहीं है, है ना। ब्रेकअप हो गया इसलिए, क्यों? क्योंकि क्या बकैती कर रही हूँ मैं? <laughs> क्यों? क्योंकि ये व्यक्ति भी सही है, ए भी सही है, आर भी सही है, लेकिन ए और आर साथ नहीं जा पा रहे हैं, क्योंकि ए का जो रीजन है ए आर के लिए सही नहीं है, मतलब जो आर है वो सही उत्तर नहीं दे पा रहा ए के बारे में, है ना। दोनों क्या है, इंडिपेंडेंटली सही है, ठीक है ना। तो ये क्या है यहाँ पे, मतलब इसको समझने में आपको दिक्कत होती है ना, तो ये फालतू एग्जाम्पल से याद रहेगा आपको कि दोनों एक दूसरे के लिए सही हो तभी जाके आंसर सही बन पाएगा। इस तरह के क्वेश्चंस में, पेट पे बाण मारने वाले क्वेश्चंस में ऐसा हो सकता है कि ए भी सही हो आर भी सही हो, बट अपनी अपनी जगह सही है, साथ में सही नहीं है, ठीक है ना। पॉसिबिलिटी है कि नहीं है? है। प्यार मोहब्बत की बात तो तुरंत समझ आ जाता है आपको। देखो कितना आवाम में खुशी देखिए, <laughs> देखिए एक बार। तो B option is the right answer, क्योंकि दोनों गलत है ये नहीं कह सकते। कह रही हैं अच्छा है, तुम्हें बहुत समझ में आती है ऐसी बातें। देखो एक बार क्वेश्चन नंबर 40, अगर हम बात करें असर्शन की, ये फिर से एक मुश्किल क्वेश्चन, मतलब मुश्किल क्या है, ये थोड़ा लेंदी हो जाता है। अगर हम बात करते हैं यहाँ कथन की, तो कथन क्या है? Inclusive education refers to an education system that accommodates all children regardless of their physical, intellectual, social, emotional, linguistic और अदर कैंडिडेट्स। मतलब समावेशी शिक्षण ऐसा शैक्षिक तंत्र है जहां पे शारीरिक, मानसिक, सामाजिक समावेशन एक व्यापक दर्शन है, यानी हर तरह के बच्चे को, किसी को सोशली अगर अलग थलग महसूस हुआ है, है ना, या फिर अगर हम बात करते हैं किस चीज की, सोशली इमोशनली बहुत सिंगल पेरेंट बच्चा हो सकता है जिसको इमोशनली उतना सपोर्ट नहीं मिला, या फिर फिजिकली कोई डिसेबिलिटी हो सकती है, हर तरह के बच्चे को इंक्लूड करते हैं। Inclusion is not confined to the disabled but is a broader term, बिल्कुल सही बात है। Inclusive Education रेफर करती है एक ऐसे एजुकेशन सिस्टम के बारे में जहां पे एकोमोडेशंस हैं हर बच्चे के लिए। इसका रीजन क्या दिया है कि इंक्लूजन जो है वो सिर्फ कंफाइंड नहीं है कि डिसेबिलिटी तक, इसमें हर तरह का बच्चा इंक्लूडेड है। दोनों बात सही है भाई, कोई दिक्कत नहीं है, है ना, कौन हो दिक्कत नहीं है, क्लियर है।